गरीब के घर आया नया फ्रिज आज तो खाने में मज़ा ही आ जाएगा इतना बोलकर शाम जैसे ही खाने का पहला निवाला खाता है वो फौरण उसे थोग देता है क्या हुआ भया आपने खाना क्यों थोग दिया सबजी अच्छी नहीं बनी क्या ये सबजी खराब हो चुकी है ये कैसी सबजी बनाई है तुने जो बनते ही खराब हो गई भया सबजी मैंने सिर्फ एक गंटे पहले ही बनाई है ये खराब क्या से हो सकती है यकीन नहीं हो रहा तो खुदी खा कर देख ले शाम तक मैं खेतों में काम करता हूँ मैंनत मजदूरी करता हूँ इन सब के बावजूद भी मुझे धंका खाना भी नसीब नहीं होता है तो भया इसमें मेरी क्या गलती है मैं तो आप लोगों से कब से कह रही हूँ कि फ्रिज ले आओ लेकिन आप लोगों की हमेशा मना कर देते हो इस भयंकर गर्मी में कुछ भी बनाओ तो थोड़ी देर में ही खराब हो जाता है क्या हुआ तुम दोनों चिल्ला क्यों रहे हो मा मैंने आप से कितनी बार कहा था था न कि फ्रिज ले आओ देखो आज फिर सबजी खराब हो गई अब मैं भया को क्या दू खाने में तू कहीं बावली तो नहीं हो गई है यहां हमें खाने के लाले पड़ रहे हैं और तुझे फ्रिज चाहिए तू जानती भी है फ्रिज कितना महंगा है मा महंगा तो है लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि हम लोग हमेशा खाने की बर्बादी करें आप जानती हो आज कल आए दिन सबजी और चावल खराब हो रहे है तो फ्रिज खरीदने की बात कर रही है तुझे पता है बाजार में मुझे कितनी अच्छी साड़ी पसंद आई थी सिर्फ 600 रुपे की साड़ी थी लेकिन पैसे ना होनी की वज़े से वो 600 रुपे की साड़ी भी मैं नहीं खरीद पाई और तू तो हजारों का फ्रिज खरीदने के लिए बोल रही है आर्ती के घर में आए दिन फ्रिज को लेकर हमेशा बहस हुआ करती थी आर्ती का भाई शाम खेती का काम करता था जिसके चलते उसकी बहुत ही कम कमाई होती थी और उसके घर का गुजारा बहुत मुश्किल से ही हो पाता था गर्मी की वज़े से आए दिन घर में बनाई हुई सारी खाने पीने की चीज़ें खराब हो जाती थी जिसे पूरे परिवार का काफी नुकसान होता था लेकिन पैसे ना होने की वज़े से कोई भी फ्रिज नहीं ले पा रहा था ऐसे ही समय गुजरता है और शाम की पायल नाम की लड़की से शादी हो जाती है और शादी के अगले ही दिन इतना कहकर पायल अपनी रसोई का खाना बनाने लगती है और कुछ ही देर में सारा खाना बना का रख देती है खाना तो बन गया लेकिन लगता है मैंने ज्यादा ही खाना बना लिया है कोई बात नहीं जो खाना बचेगा मैं उसे फ्रिज में रख दूंगी इतना कहकर पायल जल्दी से अपने ससुराल वालों को खाना परोस्ती है और सभी को पायल के हाथ का खाना बहुत पसंद आता है बहु तेरे हाथों में तो जादू है तुने तो बहुत अच्छा खाना बनाया है और ये खीर अरे ऐसी खीर आज से पहले कभी नहीं खाई है सभी लोग पायल के हाथ के खाने की बहुत तारीफ करते हैं और खाना खाने के बाद सभी लोग सोने के लिए चले जाते हैं तभी पायल देखती है अरे ये क्या यहाँ तो फ्रिज ही नहीं है अब मैं इन सारे चीज़ों का क्या करूंगी अगर गर्मी में इसे ऐसे ही बाहर रख दिया तो ये तो सारा खाना खराब हो जाएगा अब मैं क्या करूँ पायल काफी सोचती है लेकिन उसे कुछ भी समझ नहीं आता जिसके बाद पायल आखरी में सारा खाना ढख कर अपने रसोई में ही रख कर अपने कमरे में चली जाती है और वहाँ पर सो जाती है रात बीचती है और सुबह होती है पायल के साथ शोभा जैसे ही सुबह रसोई घर में आती है ये बद्बू कहां से आ रही है लगता है कोई चीज सड़ गई है इन बरतनों में क्या रखा हुआ है जैसे ही शोभा उन बरतनों को खोल कर देखती है तो उनमें से काफी ज़्यादा बद्बू आ रही थी चीजी चीजी इसमें तो काफी बद्बू आ रही है ये सब तो बहुने रात को खाने में बनाया था इसने कितना सारा खाना बरबाद कर लिया और बाकी का बच्चा हुआ उसने ऐसे ही रख दिया इसके वज़े से कितना खाना बरबाद हो गया इतना कहकर शोभा पायल को आवाज देने लगती है अपनी सास की आवाज सुन कर पायल आ जाती है और पायल के पीछे पीछे आरती भी आ जाती है तुझ में अकल नाम की चीज नहीं है गया इतना सारा खाना बनाने की क्या जरूरत थी कितना खाना बरबाद हो गया इतना कहकर शोभा पायल को काफी ज़्यादा सुनाती है जिसे देख कर आरती को काफी बुरा लगता है लेकिन आर्थी जानती थी कि उसके कहने का कोई फायदा नहीं होगा ऐसे ही समय गुजरता है और समय गुजरने के साथ साथ आए दिन खाने पीने की चीज़े खराब होती रहती है एक दिन आर्थी की सहली प्रीती उसके घर आती है अरे प्रीती बेटा तुम यहाँ जी अंती जी यही से गुजर रही थी तो सोचो आपसे और आर्थी से मिल लूँगी और काफी प्यास भी लग रही थी मैं अभी तेरे लिए पानी लेकर आती हूँ इतना कहकर शुभा पानी लेने के लिए चली जाती है और आर्थी और प्रीती मिल कर एक दूसरे से बाते करती है शुभा पानी लाकर प्रीती को देती है प्रीती जैसे ही उस पानी को पीती है तो वो कुछ नहीं कहती और चुप चाप से गिलास रख कर जाने लगती है कि तभी आर्थी उससे कहती है क्या हुआ प्रिती तुम ऐसे ही जा रही हो हाँ आर्थी तुम्हारे घर में तो इकलास ठंडा पानी भी नहीं है फ्रिज कौन से लाखो या करोडो रुपए के आते हैं जो तुम लोग फ्रिज भी नहीं खरीच सकते इतनी गर्मी में तुम लोग बिना ठंडे पानी के कैसे रह सकते हो मैं तो 10 मिनट भी ठंडे पानी पिये बिना नहीं रह सकती प्रिती इतना कहकर वहां से चली जाती है प्रिती की बात सुनकर आर्थी को बहुत बेज़ती महसूस होती है आज आपकी वज़े से मेरी दोस्त के सामने मेरी इतनी बेज़दी हो गई मैं कब से आपको कह रही हूँ कि फ्रिज ले लो फ्रिज ले लो लेकिन आपो की लेने को तयार ही नहीं हो पता नहीं किस गरीब घर में पैदा हो गई हूँ आर्थी की बात सुनकर शुभा को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है वो आर्थी को एक जोर दाल थपड़ मार देती है जिसे देखकर पायल को भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता इसमें आर्थी की कोई जल्ती नहीं है अब खुद देखती है कि कितना खाना बरबाद होता है लेकिन फ्रिज लाने के लिए पैसे भी तो होने चाहिए अब बिना पैसो के फ्रिज कैसे लेकर आएंगे हम पायल का आईडिया सबको काफी पसंद आता है जिसके बाद पायल सिलाई करना शुरू कर देती है और कुछी महीनों की महनत से पायल सिलाई से काफी जादा पैसे जमा कर लेती है और आखिरकार पायल के ससुराल में फ्रिज आ ही जाता है फ्रिज के आने की खुशी में सभी लोग मिलकर पूजा करते हैं और उसे टीका लगाते हैं फिर पायल अपने हाथों से सबके लिए आईसक्रीम बनाती है और जब सभी लोग फ्रिज से निकली ठंडी ठंडी ठंड अब तो हमारे पास फ्रिज भी है आप आइस्क्रीम बना कर बेशना शुरू कर दीजिए आसपास कोई भी आइस्क्रीम वाला नहीं है और गर्मी भी इतनी ज्यादा है लोग गर्मी में आइस्क्रीम खाना बहुत पसंद करते हैं और वो जब आपके हाथ के इतनी अच्छी औ ठंडी ठंडी आइस्क्रीम खाएंगे तो उनहें ये आइस्क्रीम जरूर पसंद आएगी सब को आर्ती का यह आइडिया बहुत ज्यादा पसंद आता है जिसके बाद पायल एक छोटी सी दुकान खोलती है जिसमें वो अपने हाथों से बनी तरह तरह की आइसक्रीम मना कर बेश्टी है और गाउं में हर कोई पायल से ही आइसक्रिम लेकर खाया करता था धीरे धीरे पायल की विक्री बढ़ती है और पायल अब उन पैसों से अपने परिवार के लिए एक बड़ा सा घर खरीर लेती है और अपनी आइसक्रिम की भी एक बहुत बड़ी सी शौप खोल जिसके बाद अब सारा परिवार खुशी खुशी एक साथ रहता है बारिश की बुनों में खो जाने का दल करता है वस ये बारिश ऐसे ही होती रहे इच्छा और मेघ़ा बारिश में नाच रही होती है तब ही उनकी आँख खोल जाती है अरे यह तो सपना था उठ गई मेरी दोनों बेटिया कितना अच्छा सपना था पता है मा मैंने और बुल गई हो तो मैं याद दिला देती हूँ तुम दोनों को हल्दी मेंदी लग चुकी है और आज तुम्हारी शादी है अब तो ससुराल की जिम्मेदारियां संभालने का वक्त हैं बारिश में भीगना छोड़ दो अब तुम किसी के घर की बहु बनने जा रही हो माँ हम तो अपने ससुराल के भी बारिश में ऐसे ही ना आएंगे और हमारी सासुमा हमारे लिए गर्म गर्म पकोड़े बना कर खिलाएंगी क्या मेगा और इच्छा की ससुराल में पहली बारिश में भीगने का ये सपना पूरा हूप आएगा या पिर अधूरा ही रह जाएगा इसके बाद दोनों शादी करके ससुराल आ जाती हैं जहां सुमित्रा दर्वाजे पर खड़ी अपनी पांचों बहु के सामने पांच कलश रख देती हैं जिसमें से तीन कलश तो चांदी के होते हैं और दो पीतल के पुराने अहाना चांदनी नताशा बहु अपने सुन्दर गोरे पैरों से इस कलश को गिरा कर ग्री प्रवेश करो तुम दोनों के पैर जम गए हैं क्या जल्दी से ग्रह प्रवेश करो काली कलूटी जी मा जी फिर जैसे ही मेगा और इच्छा पैर चूने को आगे बढ़ती हैं सो मित्रा अपने पैर पीछे कर लेती हैं ये अच्छी बहु बनने का धकोसला मेरे सामने मत करना तुम दोनों वैसे भी मेरी पसंद से सिर्क चांदनी अहाना और नताशा बहु आई हैं इसके बाद पाँचो बहु अपने कमरे में चली जाती है जहां इच्छा ये अश्च से कहती है ये अश्च जी क्या मा जी हमारी शादी से खुश नहीं? अचानक से ये सवाल क्यों? मा ने कुछ कहा क्या इच्छा? दरसल मा नहीं चाहती कि मेरी और अर्पिता की शादी तुम दोनों से हो क्योंकि मा को गोरी सुन्दर बहुए चाहिए थी बस इसलिए मगर मैं जानता हूँ इच्छा तुमसे अच्छा जीवन साथी मुझे कहीं नहीं मिल सकता और तुम मा का दिल भी जीत लोगी यश्का अपने उपर इतना विश्वास देखकर इच्छा की आँखों में आसु आ जाते हैं अगले दिन इच्छा और मेगा सुबा सुबा ही सारा काम करके सभी के लिए नाश्ता बनाती हैं तो वहीं सुमित्रा की तीनो गोरी बहुएं देर से रड़ी होकर कमरे से बाहर आती हैं और नाश्ते के टेबल पर बैठ चाती हैं गडमानिग मम्मी जी गडमानिग मेरी प्यारी बहुरानियों अरे कहा हो मेरी काली कलूटी बहुवों, जल्दी से नाश्टा ले कर आओ इच्छा और मेगा सभी का नाश्टा लगाती हैं, ऐसे ही दन बीतता है सुमित्रा घर के सारे काम अपनी काली बहुवों पर डाल देती है वहीं उसकी तीनों गोरी बहुएं कुछ भी नहीं करती देखते ही देखते मौनसून का महीना आजाता है तभी आस्मान में बादल गरजने लगते हैं और जूम जूम कर बारिश होने लगती है इच्छा चल चत पर चलते हैं आखे रिये हम दोनों के ससुराल की पहली बारिश है तो इसमें भीगना दो बनता है उन्हें चत पर जाता देखकर सुमित्रा उन्हें टोकती है कहां जा रही हो मेरी काली बहुँओं? वो माजी हम चत पर जा रहे थे कोई जरूरत नहीं है चत पर जाने की और नहीं तो क्या? और वैसे भी अभी आस्मान में बिलकुल तुम दोनों के जैसे ही काले बादल चाये हैं अगर बिजली तुम दोनों पर गिर गई ना तो जल जाओगी बारिश का इतना अच्छा मौसर माजी मेरा तो कुलरण वाली चाय पीने का और गर्मा गर्म पकाड़ी खाने का मन है हाँ माजी ये हम तीनों की ससुराल की पहली बारिश और मेरा तो ये सपना था ममी जी कि मैं अपनी ससुराल की पहली बारिश में टेस्टी पीज़ा खाऊंगी और बटर स्कॉच आईस्क्रिम खाऊंगी मा जी मुझे तो बस चाय और पनीर की पकॉड़े मिल जाए तो मज़ा आ जाए हाँ हाँ क्यों नहीं मेरी प्यारी बहूँ तुम तीनों की ससुराल की पहली बारिश है जाओ मेरी काली बहूँ और मेरी तीनों बहूँ को जो खाने का मन है वो बना कर लाओ इस तरह से सुमित्रा अपनी तीनों गोरी बहूँ की पहली बारिश को खुशियों भरी बनाने के लिए अपनी काली बहूँ को कामों में उलज़ा देती है दोनों उदास मन से रसोई में चाय पकॉड़ी बनाने लगती है मगर उन दोनों का पूरा ध्यान अभी बाहर हो रही बारिश पर था ये हम दोनों के ससुराल के पहली बारिश है मगर हम चाह कर भी पहले की तरह इस बारिश में भीग नहीं पा रहे जिनकी हर एक बूंदों पर कभी हमारा हक था मेगा तु दिल छोटा मत कर बस चाय पकॉड़े बना कर हम चत पर जलीए ठीक है कुछ देर में इच्छा और मेगा चाय पकॉड़े बना कर परोस्ती माजी ये लीजे चाय और पकॉड़े क्या बात है टामरींड़ तुम्हारी सर्विस तो बड़ी फास्ट है माजी क्या अब मैं और मेगा थोड़ी देर के लिए बारिश में चले जाए ये सुनकर चांदनी चड़कर कहती है अहम अरे कैसे पकॉड़े बनाए है एक पैसे का स्वाद नहीं है इसमें हाँ माजी सच में इस पकॉड़े का अगर बिलकल भी मज़ा नहीं आया एक कैसे अच्छे बनेंगे पकॉड़े जब इन दोनों काली कलूटियों का पूरा ध्यान बारिश पर है और नहीं तो क्या अरे गैस क्या फ्रीफन में आता है इतना सारा गैस भी पूग दिया और पकॉड़े भी अच्छे नहीं बनाए मैं तो कहती हूँ सासु मा इन दोनों काली कलूटियों से न इस भारी बारिश में आंगन में चूले पर भजिया तलवाओ और मा जी घर में गंदे कप्रों का धेर लग गया है और जब इतनी अच्छी बारिश हो ही रही है तो मैं क्या कह रही थी बारिश में ही लगे हाथ इनसे कपड़े भी दुलवा लेते हैं और बरतन भी मंजवा लेते हैं गर का काम भी हो जाएगा और इसी बाने बेचारी हमारी ये काली कोयल भीग भी भी लेंगी क्या पता बारिश में थोड़ी गोरी हो जाएं सुमित्रा पूरी तरहा से अपनी तीनों गोरी बहु की बातों में आकर बेचारी काली बहु को कामों में उलजा देती है जहां इच्छा भरी आँखों से चूले पर पकौडे बनाती है वही मेघहा बारिश में गंदे कपड़े और परतंद होती है तो वहीं दूसरी तरफ तीनों गोरी बअँखु उन्हें चुड़ा कर आंगन में नाचती है मीठा है पोसा है बारिश का बोसा है क्या रहा न ऐसे बारिश का मज़न नहीं आ रहा सासुमा जो हमारे दहेज में हमारे साथ साउंड बॉक्स आया था न उसमें बारिश के गाने चला दीजी और प्लीज छट पर जाकर हम तीनों पर फूल डाले हम ना अपनी ससुराल की पहली बारिश को अच्छे से इंजोई करना चाहते हैं हाँ हाँ क्यों नहीं मेरी प्यारी बहुँ तुम तीनों की खुशी में ही तो मेरी खुशी है अपनी तीनों गोरी बहुँँ की फर्माईश पर सुमित्रा साउंड बॉक्स पर गाना लगा देती है और छट पर जाकर उनके उपर गुलाब के फूल गिराने लगती थोड़ी देर में बारिश बंद हो जाती है और सुमित्रा सीडियों से नीचे आ रही होती है तब ही सीडियों पर बारिश के बिखरे पानी में वो गिरते गिरते नीचे आ जाती है आह मेरा सर कोई बचाओ मुझे मेगा ये तो माजी की अवाज है दोनों भाग कर अंदर आती है और अपनी सास को उठा कर कमरे में ले आती है थोड़ी देर में डॉक्टर वहां आते है डॉक्टर साहब माजी ठीक तो है देखे इतनी उचाई से इस सेडियों से गिरने की कारण इनको बहुत इंजिरीज आई है इसलिए आपको इनके खाने पीने से लेकर बात्रूम ले जाने और ले आने तक का पूरा खयार रखना होगा आप चिंता मत कीजे डॉक्टर साहब मेरी तीन बहुए हैं न वो मेरा अच्छे से खयार रखेंगी तब है सुमित्रा की तीनो गोरी घमंडी बहुएं कहती है माफ करना माजी मगर मैं इस घर में नौकरानी बनकर नहीं आई हूँ जो आया का काम करूँ हाँ माजी अगर बात आपकी दवाई और खाने पीने की देख भाल की रहती है तो शायद मैं कर भी लेती अगर बात्रूम ले जाना ची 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 ये हमसे नहीं होगा और वैसे भी हम मैं से किसी को शौक नहीं है कि हम रात भर नाइट लगा कर आपके लिए जागे और अपनी सुन्दरता को स्पॉल्ट करे अपनी तीनों गोरी बहु पर लगाई हुई सुमित्रा की उमीद टूट जाती है और ऐसे में सुमित्रा की काली बहुएं दिन रात उसकी सेवा बाड़ी करती है जिन्हें वो बात बात पर सुनाया करती थी माजी ये देखिए मैंने आपके लिए आज मिर्च की पकॉड़ी बनाए है मुझे अरपिता नहीं बताया था आपको बारिश में मिर्च की पकॉड़ी खाना पसंद है चलिए खाकर बताईए कैसे बने हैं पकॉड़ी मेगा अपने हाथों से अपनी सास को पकॉड़े खिलाने लगती है तब ही सुमित्रा की आँखों में आशू आ जाते है ये क्या माजी आप रो रही है इच्चा बहू मेगा बहू तुम दोनों मुझे माप कर दो एक लड़की जब अपना घर छोड़ कर ससुराल आती है तो इसके कई सारे सपने होते हैं और मैंने अपनी गोरी बहू की बातों में आकर तुम दोनों की ससुराल की पहली बारिश का सपना तोड़ दिया कोई बात नहीं माजी बारिश तो हर साल आती है मगर माजी आप हमारे लिए ज्यादा जरूरी है आखिर में सुमित्रा की आँखे खोल जाती है अब उसे अपनी काली बहू की कदर समझा जाती है और तभी एक बार फिर जमा जम बारिश होने लगती है और सुमित्रा अपने आंसु पोच कर कहती है जाओ मेरी बहू और समझ लो यही तुम दोनों की ससुराल की पहली बारिश है इसके बाद अच्छा और मेगा अपनी ससुराल की बारिश में खोशी से नाचती है और सुमित्रा उनके लिए पकोड़े, चाय और बहुत कुछ बना कर उने के लिए